नमस्कार, आप देख रहे हैं News 69 Channel और मैं हूं आपके साथ अंकिता। चलिए रुक करते हैं खबरों की ओर।
हमीदिया अस्पताल में बूस्टर डोज काउंटर का शुभारंभ चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास कैलाश सारंग ने किया शुभारंभ। मंत्री सारंग ने कोरोना के संभावित खतरे को लेकर की डॉक्टरों से बातचीत। प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री ने आह्वान किया कि एलिजिबल सेगमेंट बूस्टर डोज जरूर लगवाएं। मध्य प्रदेश ने वैक्सीन को लेकर बहुत अच्छा काम किया है। बूस्टर डोज में भी हमारी स्थिति अच्छी है। लोग तेजी से बूस्टर डोज लगवाएं, इसके लिए हम जन जागरण कर रहे हैं। मध्य प्रदेश में कोरोना की स्थिति पूरी तरह नियंत्रण में है, पैनिक होने की आवश्यकता नहीं, लेकिन केंद्र के निर्देशों का करना होगा पालन। 2 दिन पहले पूरे प्रदेश में सफलतापूर्वक मॉक ड्रिल की गई। जो भी कमियां सामने आई उन्हें ठीक किया गया। वैक्सीन ही कोरोना से लड़ने का सबसे बड़ा हथियार है। सभी संयम और अनुशासन का पालन करें। आज मैं अपना जन्मदिन नहीं मनाऊंगा, लोगों से वर्चुअली बधाई लूंगा। आज दिन भर अपना रूटीन का काम करूंगा। Bhopal से News 69 के लिए आदिल खान की रिपोर्ट।
जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं सर। और इस समय सर हमारी ये स्थिति है कि हम लोग अच्छे से काम कर पा रहे हैं, बट अभी हम बात करें जब हमारी शुरुआत हुई थी लैब की तो हमें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ों का सामना करना पड़ा था। 25 मार्च 2020 को हमने सबसे पहले टेस्ट लगाया था और उस समय सर हमारे पास स्टाफ नहीं था और जो भी स्टाफ आता था उसका यही कहना होता था कि हम लैब में नहीं जाएंगे। मुझे याद है हमारे पास में कुछ 8-10 लोग आए और 2-3 दिन के अंदर वापस चले गए। एक बच्चे के पिता आए थे और उन्होंने कहा कि मुझे अपने बच्चे की ज़िंदगी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आपकी लैब चले या नहीं चले मुझे उसका कोई शौक नहीं है। तो इस तरह से सर बहुत तकलीफ़ों का सामना करना पड़ा क्योंकि लैब में पीपी पहन के काम करना होता था और 24 घंटे जब शुरू हुई लैब तो उस समय अलग ही तकलीफ थी सर, क्योंकि लैब का मेंटेनेंस और ये सब अलग अनुभव था हमारा उसमें काम करने का। बट सर शासन का पूरा सहयोग रहा, अधिष्ठाता महोदय का, और इस तरह से हमने अपना काम किया। 24 घंटे हम काम कर पाए और इसके लिए जो हमें HR चाहिए था, लगभग सर उस समय 150 लोग काम कर रहे थे लैब में, तो 150 लोगों को राउंड the clock manage करना, जिसमें डॉक्टर्स और साइंटिस्ट और हमारे जो पैरामेडिकल स्टाफ हैं क्लास 3 क्लास 4, वो पूरी तरह से हमेशा उपलब्ध रहते थे। और कुछ लोगों ने तो कई बार सर 3-3 शिफ्ट अकेले भी काम किया है। जब ऐसी स्थिति हो जाती थी कि इमरजेंसी है, कुछ ऐसे समय आ गया है, क्योंकि हमारे पास में एक और जिम्मेदारी दी गई थी कि जितने भी मेडिकल कॉलेज के सामान आना है जो लैब में लगने वाला है, वो हमें जिम्मेदारी दी गई थी। तो कई बार सर वो जो सामान आता था -20 में, उस -20 सामान को डिवाइड करके दूसरे कॉलेजेस में भेजना, क्योंकि इसकी शेल्फ लाइफ जल्दी ख़राब हो जाती है, बहुत ध्यान रखना पड़ता है। तो इस समय सर सबका सहयोग प्राप्त हुआ और साथ ही सर हमारे पास में जब HR बहुत कम था तो।
यदि ये मैसेज नीचे तक जाता है तो निश्चित रूप से हम सबके प्रति और इस सिस्टम के प्रति लोगों का विश्वास अर्जित होता है, विश्वास बढ़ता है और ये बहुत ज़रूरी है। कहीं ना कहीं हम देखते हैं कि गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर, खासकर गवर्नमेंट जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको लेकर कुछ प्रश्न चिन्ह लगे रहते हैं। पर मैं हर समय कहता हूं कि जितना हमारे गवर्नमेंट हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर में, हमारे गवर्नमेंट सेटअप में जितनी मेहनत हमारे डॉक्टर्स और ये पूरा अमला करता है, शायद और कहीं नहीं होता, क्योंकि हमारे यहाँ प्रेशर बहुत है। मैं देखता हूँ एक दिन मैं हमीदिया हॉस्पिटल में आप देखेंगे 7 से 8 हज़ार 10 हज़ार लोग तक आते हैं यदि हम पेशेंट के अटेंडेंट और पेशेंट को माने तो इतना बड़ा यदि फुटफॉल है, उसके बाद आप लोग दिन रात मेहनत करते हैं और आज आपने मुझ में भी कॉन्फिडेंस भरा है कि हम पूरी तरह से, बोलिए जरा, हम पूरी तरह से तैयार हैं। और ये संवाद इसीलिए रखा गया और ये संवाद की आज शुरुआत है, it's just beginning, ये आखिरी नहीं है। इससे संबंधित व्यवस्था से संबंधित, इस पूरे व्यवस्था में कुछ सुधार से संबंधित यदि आपको कोई सुझाव हो तो आप डायरेक्ट मुझे बात कर सकते हैं, मुझे लिखकर भेज सकते हैं। व्यवस्थाएं चुस्त दुरुस्त करने के लिए सरकार पूरी तरह कटिबद्ध है और क्योंकि आप हमारी टीम हो, आपके माध्यम से ही हमें इस प्रतिष्ठान को, इस प्रकल्प को चलाना है, तो आपके जो भी सुझाव होंगे वो हम शिरोधार्य करेंगे और आपकी समस्याओं का हम निदान करेंगे, ये मैं विश्वास दिलाता हूँ। मैं डॉक्टर अरविंद राय जी जो हमारे, देखिए, माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी आह्वान किया है, माननीय प्रधानमंत्री जी ने और माननीय मुख्यमंत्री जी ने आह्वान किया है कि हम ये सुनिश्चित करें कि जो एलिजिबल सेगमेंट है वो बूस्टर डोज जरूर लगवाए। मध्य प्रदेश ने वैक्सीन को लेकर बहुत अच्छा काम किया है। फर्स्ट डोज, सेकंड डोज हमने हर सेगमेंट को लगाया है। बूस्टर डोज में भी हमारी स्थिति बहुत अच्छी है, परंतु अब और तेजी से लोग बूस्टर डोज लगवाएं, इसके लिए हम जनजागरण भी कर रहे हैं और सभी को प्रेरित कर रहे हैं कि यदि वो एलिजिबल हैं, समय हो गया है तो वो ज़रूर बूस्टर डोज लगवाएं। कोरोना की स्थिति पूरी तरह नियंत्रण में है। मध्य प्रदेश में ऐसी पैनिक होने की कोई स्थिति नहीं है, परंतु केंद्र सरकार के जो दिशा निर्देश हैं उसका हम अक्षरशः पालन कर रहे हैं। 2 दिन पहले हमने सफलतापूर्वक पूरे प्रदेश में मॉक ड्रिल की और मॉक ड्रिल में जो जो कमियां सामने आई उनको ठीक भी किया गया। ऑक्सीजन जनरेशन, ऑक्सीजन स्टोरेज से लेकर ऑक्सीजन सप्लाई की पूरी लाइन को देखना हो, वेंटिलेटर, अन्य जो इक्विपमेंट है उनको पूरी तरह चलाकर देखा गया। ये मॉक ड्रिल में ये सुनिश्चित किया गया कि यदि एक पेशेंट यदि सिम्टम के साथ आता है तो वो बेड साइड तक कितने समय में पहुंच सकेगा, इसको लेकर भी पूरी हमने मॉक ड्रिल की। स्थिति नियंत्रण में है, कहीं कोई चिंता की बात नहीं है, परंतु हम पूरी तरह तैयार हैं। जैसा माननीय प्रधानमंत्री जी और माननीय मुख्यमंत्री जी ने सभी से आह्वान किया है कि बूस्टर डोज जरूर लगाएं, क्योंकि वैक्सीन ही इस महामारी से बचाव का या लड़ने का सबसे बड़ा हथियार है। तो उसकी व्यवस्थित शुरुआत हो और सभी लोग बूस्टर डोज लगाएं, इसके हम प्रयास कर रहे हैं।
सर, कल दिग्विजय सिंह ने एक ट्वीट किया है राहुल गांधी के ट्वीट को।
इसी तरह की और खबरें देखने के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहिए News 69 Channel. जब तक के लिए धन्यवाद।